राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, आज की वीडियो में हम आप लोगों के लिए गणेश जी व कुबेर जी की ऐसी कथा लेकर आए हैं जिसे सुनने सुनाने से विघ्नों का नाश हो, अहंकार नष्ट होता है। गणेश जी की कृपा से आपके जीवन में सभी कार्य निर्विघ्न पूर्ण हो, रिद्धि सिद्धि की प्राप्ति होती है। कथा सुनने से पूर्व यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर इन लाइक अवश्य करें। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। पुराणों की इस कथा के अनुसार भगवान शिव के परम भक्त कुबेर के मन में आया कि मैं तीनों लोकों में सबसे धनवान हूँ। यह बात संसार के सभी व्यक्ति नहीं जानते। मैं कुबेर समस्त धन संपत्ति का दाता हूँ, अतः यह बात सभी संसारी लोगों को पता होनी चाहिए, जिससे मेरी यश कीर्ति तीनों लोकों में विख्यात हो। यही सोचकर धनपति कुबेर ने एक भव्य भोज का आयोजन करने का निश्चय किया, जिसमें समस्त लोकों के देवताओं को आमंत्रित किया। भगवान शिव चूंकि कुबेर जी के इष्ट देव थे, अतः वे स्वयं अपने आराध्य शिव को आमंत्रित करने के लिए कैलाश पर्वत पर जाकर उन्हें प्रणाम किया। भगवान शिव ने उन्हें आदर पूर्वक बिठाकर आने का प्रयोजन पूछा। तब कुबेर जी बोले, हे भोलेनाथ, आप तो जानते हैं मैं तीनों लोकों में सबसे धनवान हूँ। यह सब आपकी कृपा का ही प्रतिफल है। मैंने अपने महल में एक भव्य भोज का आयोजन किया है, जिसमें सभी देवों को आमंत्रित किया है। अतः आप भी उस भव्य भोज में सम्मिलित होकर मेरा मान बढ़ाएं। यह विशाल भोज का आयोजन मेरी छवि के अनुसार इतना बड़ा होगा जैसा पहले कभी न हुआ और न होगा। अतः आप परिवार सहित इस भोज में अवश्य सम्मिलित हों। भगवान शिव कुबेर के मन में छुपे अहंकार को भली भांति समझ चुके थे। अतः वे कुबेर से बोले, मैं समाधि की अवस्था में जाने वाला हूँ, अतः मेरा आपके भव्य भोज में सम्मिलित होना असंभव है। तब कुबेर हाथ जोड़कर विनती करता हुआ बोला, हे प्रभु, आपके बिना मेरा आयोजन अधूरा रह जाएगा। तब भगवान शिव कुबेर से बोले, मैं तुम्हारे इस विशाल भोज समारोह में अपने पुत्र गणेश को भेज दूंगा। गणेश ने भोजन कर लिया तो मानो हम सभी ने भोजन कर लिया। महादेव को प्रणाम कर कुबेर संतोष का अनुभव करते हुए वापस लौट जाते हैं। नियत समय पर कुबेर के यहाँ एक भव्य भोज का आयोजन किया गया, जिसमें तीनों लोकों के देवता सम्मिलित थे। गणेश जी भी वहां उपस्थित हो जाते हैं और आते ही कुबेर से बोले, मुझे तो बहुत तेज भूख लगी है, जल्दी से भोजन परोसो।
सोने के थालों में गणेश जी के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के स्वादिष्ट भोजन परोसे गए। गणेश जी ने एक क्षण में ही उन सभी भोजनों को खत्म कर दिया। दोबारा भोजन परोसा गया। गणेश जी भोजन परोसते ही उसे खत्म कर देते। इस प्रकार बार बार भोजन परोसने और खाने के उपरांत भी गणेश जी भोजन से तृप्त नहीं हुए, अर्थात वे भोजन परोसते ही खत्म कर देते, पर उनकी भूख शांत न हुई। इस प्रकार हजारों व्यक्तियों के खाने के लिए बनाया गया भोजन अकेले गणेश जी ने ही खा लिया, फिर भी उनका पेट नहीं भरा। अब तो वे सीधे रसोई घर में पहुंचे और जितनी भी खाने की वस्तुएं रखी थी उन सब को क्षण भर में ही खा गए, लेकिन फिर भी गणेश जी का पेट नहीं भरा। अंत में कुबेर जी से गणेश जी बोले, यदि आपके यहाँ मेरे भर पेट खाने के लिए अन्न नहीं था तो आपने हमें निमंत्रण क्यों दिया था? यह कहकर गणेश जी वहां से सीधे कैलाश पर्वत लौट आते हैं। गणेश जी के वहां से भूखे लौटते ही कुबेर का अहंकार चूर चूर हो जाता है और वे कैलाश जाकर प्रभु भोलेनाथ से अपनी भूल के लिए माफी मांगते हैं। भक्तों, अहंकार व्यक्ति के खुद का ही पतन का कारण बन जाता है। भगवान कभी नहीं चाहते उनका भक्त अहंकारी हो। तभी तो एक लोटे जल से प्रसन्न होने वाले भगवान शिव धन कुबेर के हजारों लोगों के लिए बना भोजन गणेश को माध्यम बनाकर अपने भक्त के अहंकार को चूर चूर कर देते हैं। तो भक्तों, कैसी लगी हमारी प्रस्तुति कमेंट कर अवश्य बताएं। आप आपके परिवार पर सदा भगवान शिव की कृपा दृष्टि बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ अगर प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।